Good morning, class. As we were reading the chapter Displacing Indigenous People, so uh, we shall uh, continue this chapter. So uh, we will uh, read about uh, under it the North America. ठीक है, हम इसमें पढ़ेंगे आपका नॉर्थ अमेरिका के बारे में। सो, uh, आपका अगर आपको History को जानना है, ठीक है, तो उसके लिए उससे पहले आपको क्या होना चाहिए, आपकी ज्योग्राफी अच्छी होनी चाहिए, आपकी ज्योग्राफी इंप्रूव होनी चाहिए, ठीक है। आपकी History और आपकी ज्योग्राफी कहीं ना कहीं एक दूसरे से लिंक्ड है, ठीक है। सो, हम देखते हैं कि नॉर्थ अमेरिका का जो ज्योग्राफिकल जो ज्योग्राफिकल क्या कहते हैं रिलीफ है, ठीक है, रिलीफ फीचर्स हैं वो क्या क्या हैं इसके, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है इसके, यहाँ पे इसके माउंटेन्स हैं सियारा निवादा की, ठीक है, सियारा निवादा इसके ईस्टर्न्स में है, ठीक है, सियारा निवादा। फिर आपकी आ, कुछ यहाँ पे बीच में भी कह सकते हैं इसे, यहाँ पे फेमस माउंटेन्स हैं रॉकी, ठीक है, फेमस माउंटेन्स कौन से हैं, रॉकी, ठीक है। फिर यहाँ पे आ, इनकी इम्पोर्टेंट रिवर, इनकी इम्पोर्टेंट रिवर मिसिसिपी, कौन सी रिवर, मिसिसिपी, ठीक है, ये इनकी बहुत इंपॉर्टेंट रिवर है, ये आपका थोड़ा सा वेस्टर्न साइड में आ गई, ठीक है। फिर एक रिवर है इनकी ओहियो, यहाँ पे ये रिवर है इनकी ओहियो, ठीक है। तो ये इसकी जोग्राफिकल कंडीशंस है, यहाँ पे सियारा निवादा, यहाँ पे आपके रॉकी माउंटेन्स, ठीक है। तो ये है आपका नॉर्थ अमेरिका का जो आपके रिलीफ फीचर्स हैं, ठीक है। So let's read the native peoples. So हुआ क्या था कि uh, जो आपका नॉर्थ अमेरिका है वहाँ पे क्या था कि uh, बहुत टाइम पहले, ये आपका नॉर्थ अमेरिका है, तो यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली दस हज़ार साल पहले यहाँ पे क्या हुआ कि आइस एज के टाइम पे यहाँ पे क्या था, यहाँ पे एक बेरिंग स्ट्रेट में ग्लेशियर्स थे, ठीक है, यहाँ पे एक ग्लेशियर था बेरिंग स्ट्रेट, जो हम देखते हैं अभी भी पढ़ते हैं बेरिंग। तो यहाँ पे क्या था, एक एक ग्लेशियर था, ठीक है। तो इस ग्लेशियर से क्या हुआ कि हमारे जो वहाँ एशियंस हैं, ठीक है, ये एशिया और क्या कहते हैं आपका अमेरिका को मिलाता था ये ग्लेशियर, ठीक है। तो हमारे यहाँ के जो नेटिव, जो हमारे यहाँ के जो लोग थे, ठीक है, एशिया के लोग, वो क्या हुए, अमेरिका में आके बसे, ठीक है। यहाँ से वो आ, क्या कहते हैं बे मतलब जो आपका बेरिंग स्ट्रेट वाला एरिया है वहाँ पे क्या था, ग्लेशियर था, तो वो एक ब्रिज का काम करा था अमेरिका और एशिया के बीच में, ठीक है। तो हमारे जो वहाँ के जो लोग थे, जो ट्राइबल्स थे, वो क्या हुए आपका अमेरिका में आके बसे, ठीक है, अमेरिका में आके बसे। तो जब वो अमेरिका में आके बसे तो क्या हुआ कि ये जो ग्लेशियर है, ये ग्लेशियर क्या हुआ, धीरे धीरे क्या हुआ, मेल्ट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ग्लेशियर नहीं है, यहाँ पे बस सी है, है ना। तो ये जो आपको ग्लेशियर, जो ये ब्रिज है, ये क्या हो चुका है, मेल्ट हो चुका है, ठीक है। अब ये क्या कहते हैं, समुद्र के नीचे जा चुका है, ठीक है। सो, यहाँ पे क्या हुआ, जो आपके नॉर्थ अमेरिका में यहाँ पे लोगों ने क्या कहते हैं, यहाँ पे ट्राइबल्स रहते थे, ठीक है। यहाँ पे ट्राइबल्स रहते थे और वो क्या करते थे, उन्होंने अपनी कॉलोनीज़ बना रखी थी। नॉर्थ अमेरिका में क्या बना रखी थी, अपनी कॉलोनीज़ बना रखी थी, ठीक है। ज़्यादातर जो आपका सिविलाइजेशन था वो रिवर्स के ही अगल बगल था। रिवर्स में, रिवर्स के अगल बगल होने का रीज़न क्या होता है कि क्या कहते हैं, वहाँ पे क्या हो जाता है, आपका वाटर मिल जाता है, ठीक है। आपका अगर थोड़ा बहुत क्या कहते हैं, आपका वो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ करते थे तो उसमें हेल्प हो जाती है, ठीक है। तो जितना भी आपका जो कॉलोनीज़ बनी है, सिविलाइजेशन बसा, वो कहाँ पे बसा आपका, रिवर्स के ही अगल बगल बसा, ठीक है। फिर इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है कि जो वहाँ के ट्राइबल्स थे, ठीक है, जो वहाँ के ट्राइबल्स थे नॉर्थ अमेरिका के, उन्होंने क्या करा कि कभी भी जो अपनी रिसोर्सेज है, ठीक है, उसका क्या करा, बहुत ज़्यादा ही क्या कहते हैं, इतना ज़्यादा एक्सटेंशन में मतलब बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करा उसका, ठीक है। उस वो सिर्फ क्या कहते हैं, उतना यूज़ करते थे जितना उन्हें ज़रूरत थी, ठीक है। तो उन्होंने कभी भी अपने रिसोर्सेज को बर्बाद नहीं करा, ठीक है। फिर जब आपका जो यूरोपियंस हैं, ठीक है, जब यूरोपियंस यहाँ पे पहुँचते हैं तो उन्होंने क्या करा, उनके साथ बहुत ज़्यादा फ्रेंडली क्या कहते हैं, फ्रेंडली वे में ही उनसे बिहेव करा, उनको गिफ्ट दिए, ठीक है। जो भी उनके पास इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो क्या करी इन्होंने एज अ गिफ्ट क्या करा उनको आपका यूरोपियंस को दिए, ठीक है। फिर उन्होंने क्या करा कि जो भी क्या कहते हैं, इनका जो जो इनका जो इनकी History है, ठीक है, ट्राइबल्स की, उसमें इनको क्या दिखाया गया है, इनको कहीं ना कहीं बारबेरियन दिखाया गया है, ठीक है। थोड़ा सा इनको दिखाया गया है कि ये अनसिविलाइज्ड लोग थे, ठीक है। बट बाद में चल के जब इन्होंने History लिखी, जब इनको History के लिए अपनी History लिखने के लिए थोड़ा सा इन्फ्लुएंस किया गया, तब पता चला कि ये क्या थे, बहुत ज़्यादा फ्रेंडली थे, ठीक है। ये क्या करना चाहते थे, लोगों यूरोपियन से रिलेशनशिप बिल्ड करना चाहते थे। इनका जो नेचर था वो कैपिटलिस्ट नहीं था, जैसे कि हमने देखा है कि यूरोपियंस का क्या नेचर था, कैपिटलिस्ट नेचर था। नेक्स्ट है टॉपिक है आपका encounters with Europeans. Encounters with Europeans का मतलब है जब आपका जो नेटिव लोग हैं, ठीक है, जो आपके नॉर्थ अमेरिका के जो लोग हैं, उनका क्या हुआ, आपका यूरोपियन से मिले, उनको वो जब मिले तब उसके बारे में हम पढ़ेंगे इसमें, ठीक है। तो हुआ क्या कि जब आपका जो नेटिव्स मिले आपके, क्या कहते हैं, सॉरी यूरोपियंस आपके नेटिव से मिले, तो उन्होंने कहा इनको एबोरिजन, ठीक है, क्या कहा उनको, एबोरिजन, ठीक है।
एबोरिजन। सो एबोरिजन इनको क्यों कहा? क्योंकि uh, आपका जो ए बी है, ठीक है, एब, उसका मीनिंग होता है फ्रॉम, ठीक है, उसका क्या मीनिंग होता है? फ्रॉम। और ओरिजिन का मीनिंग क्या होता है? बिगिनिंग, ठीक है, ओरिजिन का मीनिंग क्या होता है? बिगिनिंग। तो वो क्या था, इसका मतलब क्या हुआ, वो शुरू से वहाँ पे थे, ठीक है। आपके जो जो भी ट्राइबल्स थे वो क्या थे वहाँ पे शुरू से थे, ठीक है। जब ये बेसिकली आपका ऑस्ट्रेलिया पहुँचे थे तब इन्होंने उनको कहा था एबोरिजन, ठीक है, वहाँ के नेटिव लोगों को। फिर जो आपके अमेरिकन इंडियन, ठीक है, जो इंडियन शब्द का यहाँ पे इस्तेमाल क्यों हो रहा है, क्योंकि जो आपका जो क्रिस्टोफर कोलंबस था उसने क्या सोचा था, यहाँ को इंडिया ही सोचा था, ठीक है। तो वहाँ पे उनका उनको पहले अमेरिकन इंडियन कहा जाने लगा, ठीक है, फिर अमेरिंड के नाम से या फिर अमेरिंडियन के नाम से कहा कहा जाने लगा, ठीक है। कहाँ पे आपके नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका में क्या क्या कहा जाने लगा, अमेरिकन इंडियन, अमेरिंड या अमे, अमेरिंडियन, ठीक है, इन नामों से आपका कैरेब क्या कहते हैं आपका अमेरिका में या कैरेबियन देशों में इनको कहा जाने लगा वहाँ के लोकल लोगों को। फिर क्या हुआ, जो कनाडा की गवर्नमेंट थी उन्होंने क्या करा, एक एक्ट पास करा, ठीक है, द इंडियन एक्ट 1876, ठीक है, और क्या कहते हैं इनको रिकॉग्नाइज़ करना शुरू करा, ठीक है, क्या कहते हैं आपके जो नेटिव पीपल थे उनको रिकॉग्नाइज़ करना शुरू करा, ठीक है। आ, मतलब उन क्योंकि हुआ क्या था कि जब आपका यूरोपियंस आपका अमेरिका पहुँचे थे तो ये क्या हो गए थे आपके जो जो भी आपके जो भी आपके वहाँ नेटिव लोग थे वो क्या हो गए थे, मार्जिनलाइज्ड हो गए थे, ठीक है, वो क्या हो गए थे, कम हो चुके थे, ठीक है। तो अब क्या हुआ, उनको एक रिकॉग्नाइज़ करने करना शुरू कर दिया, ठीक है, और क्या कहते हैं उनको क्या कहते हैं एक नेशन, मतलब उनको आइडेंटिफाई करना शुरू करा और नेशन में के अंदर लेके आए, ठीक है, उनको क्या हुआ, रिकॉग्निशन मिला, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि आ, क्या कहते हैं आपके वहाँ के लोकल जो वहाँ के लोकल लोग हैं उनको क्या करा गया, उनको बाद में जाके आइडेंटिफाई करा गया, जबकि जो वहाँ के लोकल लोग थे वो तो उन्हीं का था, है ना, उन्हीं का था अमेरिका। बट देखो बाद में चल के यूरोपियंस ने क्या करा, उनको क्या करें, उनको ही क्या कहते हैं बाद में आइडेंटिफाई करा, उनको नेशनैलिटी दी, ठीक है।
फिर इनको क्या कहा जाने लगा? इनको रेड इंडियंस कहा कहा जाता था, ठीक है। रेड इंडियंस क्यों कहा जाता था? क्योंकि ब्राउन कॉम्प्लेक्शन की वजह से, ठीक है। इनको रेड इंडियंस कहा जाने लगा। रेड इंडियंस की इंडियंस जो शब्द बार बार आ रहा है वो उसकी वजह क्या है कि आपका जो क्रिस्टोफर कोलंबस था उसने क्या करा था, जब अमेरिका की खोज करी तो उसने क्या बताया कि ये इंडिया है, है ना। शुरू शुरू में तो नहीं पता था कि ये इंडिया है, तो वहाँ पे हम जो वहाँ के लोग हैं वो क्या कर, सब क्या समझते थे उसको, इंडिया ही समझते थे, ठीक है। तो आपको ये जो इंडिया शब्द है ये बार बार देखने को मिल रहा है, ठीक है। फिर क्या हुआ कि जो आपका क्या कहते हैं, जब आपके यूरोपियंस नॉर्थ अमेरिका पहुँचे तो क्या हुआ कि यूरोपियंस जो आपका नॉर्थ अमेरिका के ट्राइबल्स थे, जो वहाँ के नेटिव लोग थे, उन्होंने क्या करा, यूरोपियंस का welcome करा, ठीक है। जो यूरोपियंस थे वो क्या थे, वो टू मंथ्स वॉयेज के बाद आए थे, ठीक है। वो दो महीने के सफ़र के बाद आए थे। तो उन्होंने देखा कि जो नॉर्थ अमेरिका के ट्राइबल्स हैं, जो नेटिव लोग हैं, वो क्या है, बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है, ठीक है। उन्हें तो लगा था कि यहाँ पे हमें लड़ाई करनी पड़ेगी, यूरोपियंस ने क्या सोचा था, हमें यहाँ लड़ाई करनी पड़ेगी, बट ऐसा कुछ नहीं था। उन, उनका नेचर कैसा था, बहुत ही फ्रेंडली था, बहुत ही वेलकमिंग था, ठीक है। फिर क्या हुआ कि जो आपका नॉर्थ अमेरिका और यूरोपियंस, जो आपके वहाँ के नेटिव लोग थे और यूरोपियंस के बीच में क्या हुआ, थोड़ा थोड़ा सा ट्रेड होना शुरू हो गया, ठीक है। इन्होंने क्या दिए आपका जो आपके नॉर्थ अमेरिका जो नेटिव लोग थे उन्होंने क्या दिए उनको, जो भी उनके पास क्या कहते हैं हैंडीक्राफ्ट या कुछ खाने को, ये सब चीज़ें यूरोपियंस को दी, ठीक है। और इसके बदले में आपका जो यूरोपियंस थे उनके पास जो भी अपना ब्लैंकेट या आयरन के वेसल्स ये सब चीज़ें लेके आए थे तो उन्होंने इनको दिए, ठीक है, आपका नेटिव लोग लोगों को, आपके नेटिव लोगों को, ठीक है। बाद बाद में जो आपके जो फ्रेंच थे, ठीक है, जो फ्रेंच थे उन्होंने क्या दी इनको, गन्स भी दी, ठीक है। आपका नेटिव लोगों को, ट्राइबल्स को इनको गन्स भी दी, तो इन्होंने क्या करा, गन्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करा, ठीक है। इन्होंने गन्स का इस्तेमाल कैसे करा, अपना शिकार के लिए, ये लोग अब शिकार के लिए इस्तेमाल करते थे, है ना। पहले क्या होता था, पहले आपने देखा होगा एरो और बोज का इस्तेमाल होता था, बट बाद बाद में जब फ्रेंच ने इनको क्या दी, इनको गन्स दी, तो ये गन्स का इस्तेमाल करने लग गए, ठीक है। फिर यूरोपियंस ने इनको अल्कोहल दी, ठीक है, अल्कोहल दी। तो अल्कोहल देने से क्या हुआ कि शुरू शुरू में जब इन्होंने कंज्यूम करी तो बाद बाद में क्या हो गई, इनको क्रेविंग होने लग गई, ठीक है, अल्कोहल की क्रेविंग होने लगी। अब उन्हें चाहिए ही चाहिए अल्कोहल, ठीक है। अल्कोहल में क्या हो रहा है, मज़ा आ रहा है उन्हें पीने में, ठीक है, आपके नेटिव लोगों को, ट्राइबल्स लोगों को, ठीक है। फिर ऐसे ही करके वहाँ पे क्या हुआ, आपका ट्रेड शुरू हुआ, ठीक है, क्योंकि अब क्या था, जो अल्कोहल थी इनको चाहिए ही चाहिए थी, ठीक है, गन्स इनको चाहिए ही चाहिए थी, मेन आपका अल्कोहल है, ठीक है। तो इन्होंने जो यूरोपियंस हैं उन्होंने क्या करा, इन इन पे शर्तें रखना शुरू कर दी कि आप हमें ये सामान दीजिए, ये हमें लैंड दीजिए, तभी हम आपको ये चीज़ देंगे, ठीक है। अब अल्कोहल तो ऐसी चीज़ है कि बिना इसके रह नहीं सकते, जिन लोगों को एडिक्शन हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, आदमी एडिक्टेड हो जाता है अल्कोहल का, तो अब ये चाहिए ही चाहिए, तो इन्होंने क्या करा, उनकी बात मानना शुरू कर दी, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे कि आपका कौन कौन सी कॉलोनीज़ बनाई, क्या कहते हैं आपका ब्रिटिशर्स ने और क्या कहते हैं आपका फ्रेंच ने, ठीक है। तो ये जो क्यूबिक जगह है ये है आपकी कनाडा में, ठीक है। कहाँ पे है आपकी? कनाडा में। तो कनाडा में हम जानते हैं कि बेसिकली आपका जो फ्रेंच थे वो वो पहुँचे थे आपका कनाडा में, ठीक है। तो जॉन कॉबेट ने एक जगह पहुँचा न्यू फाउंडलैंड, ठीक है। ये एक आइलैंड है बेसिकली, ठीक है। तो वो ये यहाँ पहुँचा, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने कॉलोनी बनाना स्टार्ट करी, ठीक है। Jack Carter travels down the Saint Lawrence rivers and meet the native people, ठीक है। तो जैक जो जैक कार्टर है वो सेंट लॉरेंस नदी के साथ साथ जाके, सेंट लॉरेंस नदी के साथ साथ जाके वहाँ पे क्या मिला, वहाँ के नेटिव लोगों से मिला, ठीक है। और सिक्सटीन हंड्रेड एट में इन्होंने क्या करी, एक कॉलोनी फाउंड करी क्यूबिक, ठीक है। तो ये सब ये सब कौन कर रहा है आपका, फ्रेंच कर रहे हैं, ठीक है। मैंने बताया फ्रेंच। और कहाँ पे है ये जगह है आपका, कनाडा में, सेंट लॉरेंस नदी कनाडा, ठीक है। इंपॉर्टेंट रिवर है वहाँ की, ठीक है। फिर बात आती है आपकी अमेरिकन कॉलोनीज़ की, ठीक है। तो जैसे कि मैंने बताया था आपको कि भले ही क्रिस्टोफर कोलंबस ने उसकी खोज करी थी, ठीक है, बट उसने जब खोज करी थी तो उसने क्या कहते हैं आपका, उसने इंडिया सोचा था, ठीक है। जो अमेरिका है उसको क्या सोचा था, इंडिया सोचा था, ठीक है। तो उसने जब फोर्टीन नाइन्टी टू के करीब उसने जब अमेरिका की खोज करी तो उसने बताया कि ये तो इंडिया है, बट बाद में एक अमेरिको नाम का एक व्यक्ति है, तो उसने क्या कहते हैं अपनी अपनी जब जो भी उसने ट्रैवल ट्रैवल्स की बुक या बुक पब्लिश करी तो उसने बताया कि भाई नहीं भाई ये तो एक अलग आइलैंड है, ठीक है। अमेरिका नाम के एक व्यक्ति ने बताया ये तो अलग आइलैंड है, अमेरिका ये इंडिया नहीं है, ठीक है। तब लोगों को पता चला कि ओहो ये तो बेवकूफ़ बना रहा था हमारा, ठीक है, क्रिस्टोफर कोलंबस, ठीक है। तो British found the new colony of Virginia, ठीक है। एक कॉलोनी इन्होंने इस्टेब्लिश करी वर्जीनिया, ठीक है, और एक कॉलोनी इस्टेब्लिश करी प्लेमाउथ। तो कुल मिला के इन्होंने लगभग थर्टीन कॉलोनी इस्टेब्लिश करी, ठीक है। आपकी थर्टी थर्टीन कॉलोनी इस्टेब्लिश करी किसने, आपकी ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। फिर आ, क्या हुआ कि जब इन्होंने कॉलोनी इस्टेब्लिश करी तो आ, क्या कहते हैं आपका जो वहाँ के लोग थे अमेरिकन्स थे, ठीक है, जो आपके बेसिकली ब्रिटिशर्स थे, तो उन्होंने क्या करा यहाँ पे क्या कहते हैं इन कॉलोनीज़ को इंडिपेंडेंट कर दिया, ठीक है। उन्होंने कहा कि भाई हमारे पे क्या हो, अमेरिका का हम पे कोई भी राज नहीं होगा, ठीक है। अब जो भी राज होगा वो सॉरी जो आपका ब्रिटिशर्स है, जो ब्रिटेन का किंग है, उसका हम पे कोई भी राज नहीं होगा, ठीक है। अब क्या है, हम इंडिपेंडेंट हैं, ठीक है। तो इन्होंने किसकी फॉर्मेशन करी, USA, United State of America, ठीक है, इन थर्टीन कॉलोनीज़ ने मिलके, ठीक है। इनका साथ दिया आपका फ्रेंच ने, जो आपका इस कॉलम में है फ्रेंच, फ्रेंच ने इनका साथ दिया। फ्रेंच ने इनका साथ क्यों दिया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि ब्रिटिश कॉलोनी बने यहाँ पे, ठीक है, तो इन्होंने इनका साथ भी दिया, ठीक है। फिर आपका अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुआ, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, तो उसकी वजह क्या थी कि जो वहाँ के जो लोग थे, जो आ, क्या कहते हैं अमेरिका के लोग थे, जो बेसिकली ब्रिटिशर्स थे, बट हम अमेरिकन ही मानेंगे उनको, तो वो नहीं चाहते थे कि हम जो भी हम टैक्स दें, हम आ, हम क्योंकि हम यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, हमने यहाँ पे लैंड खरीदी है, ठीक है, हम यहाँ पे आ, क्या कहते हैं इरिगेशन कर रहे हैं, ठीक है, सॉरी हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं आपका जो भी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, ठीक है, वो अपने आप कर रहे हैं, हम यहाँ पे मेहनत कर रहे हैं, ठीक है, तो हम क्या कहते हैं ब्रिटिशर्स को टैक्स क्यों दें, और अगर हम टैक्स दे भी रहे हैं तो हमें रिप्रेजेंटेशन दें, ठीक है। और जबकि इसी बात से आपका जो ब्रिट जो ब्रिटेन का किंग था वो चिढ़ गया था, ठीक है, वो वो कह रहा था, वो सोच रहा था कि ये यहीं के लोग वहाँ जाके बसे हैं और अब क्या कर रहे हैं, हम इसे क्या कहते हैं, कह लो कि बगावत कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर इसी वजह से आपकी अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस हुई, ठीक है। Okay class, it's enough for today, rest we will continue in the another class.